ऑलराइट गेमर्स, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से minecraft 1.18 hardcore survival series में। I know काफी ज्यादा बड़ा नाम है इस सीरीज का, बट काफी अच्छा लगता है, काफी कूल लगता है। एंड मौसम जो है काफी ज्यादा जो है चेंज हो चुका है, बारिश का मौसम आ चुका है यहाँ पे हमारे माइनक्राफ्ट वर्ल्ड में। एंड बहुत ही जो है तगड़ी बारिश हो रही है। यहाँ पे मैंने थोड़े से पेड़ साफ कर दिए एंड यहाँ पे आज हम बनाने वाले हैं अपना एक स्टार्टर हाउस। ट्राई करेंगे थोड़ा सा अच्छा ही बनाए। एंड लास्ट वीडियो में हम गए थे माइनिंग करने के लिए, तो वहाँ पे हमें ज़्यादा कुछ तो नहीं मिला, बट 3 डायमंड मिले। एंड एक जगह पे हमें स्पॉनर के वहाँ पे चेस्ट मिली थी दो, एक तो ज़ॉम्बी स्पॉनर था एंड एक था स्पाइडर स्पॉनर। तो वहाँ पे मिले हमें नेम टैग, सैडल, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी था हमारे लिए। अब ना हम आसपास का एरिया, किसी भी घोड़े को, यहाँ पे घोड़े भी बहुत सारे हैं, तो उनको टेम करके आसपास का एरिया एक्सप्लोर कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। तो अभी ना एक काम करते हैं, सबसे पहले बनाते हैं फर्नेस, क्योंकि यार यहाँ पे मैंने फर्नेस नहीं बना रखा है यार। फर्नेस अगर हम यहाँ पे रखते हैं तो चेस्ट ब्लॉक हो जाएगा। यस हो गया है, जैसा कि यार मेरे को लगा रख देता हूँ, खाली जगह दिख रही है, बट बाद में समझ में आया। तो अभी एक काम करते हैं, यहाँ पे रखते हैं इसको एंड then एक काम करेंगे, सबसे पहले ना हम गोल्ड और आयरन जितना भी है ना हमारे पास, उनको स्मेल्ट पे लगा देंगे। तो रॉ गोल्ड तो हमारे पास सिर्फ 9 है, बट ठीक है जितना भी है ठीक है। एंड now हमारे पास golden horse and diamond horse दोनों आर्मर है, बट अभी ना डायमंड वाले को यूज़ नहीं करने वाले, पता नहीं परमानेंट घोड़ा कौन सा होगा, लीड भी नहीं है हमारे पास। सो अभी ना ऐसे ही रख, एक सेकंड भाई, बारिश तो बहुत ज़बरदस्त हो रही है एंड यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है यार। तो अभी हम आसपास का एरिया देखने जाएंगे, क्योंकि हमें ना चाहिए स्प्रूस और डार्क ओक वुड। सो अभी ना सबसे पहले एक काम करते हैं, एक हॉर्स को टेम करते हैं, जो कि यार बहुत ईजी होता है। उसके ऊपर बैठना है, 2-3 बार ही वो अपने को नीचे गिराएगा एंड हाथ पैर नहीं टूटे तो हमारी किस्मत। एंड ये घोड़ा काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे। फिलहाल तो मुझे आसपास का एरिया देखने के लिए चाहिए ताकि मैं लकड़ियाँ ला सकूँ ज़रूरत की। सो नाउ हमें चाहिए एम्प्टी हैंड, मैं भूल गया था। सो यहाँ पे भाई 2-3 बार हमें नीचे फटकेगा ये, अबे क्या करेगा, हाथ पैर तोड़ेगा नहीं यार। बेस्ट फ्रेंड फॉर एवर बन चुका है हमारा। अभी ना इसके ऊपर हम यूज़ कर सकते हैं सैडल एंड now अब हम इसे दौड़ा सकते हैं। स्पीड ठीक ठाक है, ज़रूरत से ज़्यादा फास्ट भी नहीं है, ज़्यादा स्लो भी नहीं है, ओके ओके है। सो या हमारा फर्स्ट फ्रेंड हमारा हॉर्स, भाई इसको हम गोल्ड ही बनाएंगे, गोल्ड का आर्मर पहना के। तो यार बारिश जो है यहाँ पे बंद होने का नाम ही नहीं ले रही है एंड ये हमारा घोड़ा बन गया एकदम सोने वाला बप्पी लहरी घोड़ा। सो भाई जो ही सोना पहने दिखता है मतलब बप्पी लहरी जी की याद आ जाती है यार। सो यहाँ पे एक काम करते हैं भाई, तू उठ जा, सो जाते हैं एंड मॉर्निंग होते ही एक काम और करना है। ओके सो यहाँ पे ना जो मैंने ऊपर अपने बोए थे जहाँ पे मुझे घर बनाना है अपने पहाड़ पे, सो वहाँ से मैंने सारे तोड़ दिए थे पहले ही ब्लॉक, क्योंकि यार वहाँ पे सही नहीं लग रहे थे। एंड ज़ॉम्बी गया, जितनी फास्ट आया उससे तो ज़्यादा फास्ट चला गया ये। सो यहाँ पे डालते हैं वाटर बकेट एंड यहाँ पे थोड़ा सा एक बार टेम्परेरी जो है अपने लिए खाने की व्यवस्था कर देते हैं एंड जो शुगर केन्स है उनको भी बो देते हैं ताकि ना थोड़े बहुत हमें क्वांटिटी में मिल जाए। जब हम फार्म बनाएंगे इनका बड़ा सा तो ज़्यादा दिक्कत आएगी नहीं भाई, एक साथ में हम उगा सकते हैं। तो ज़्यादातर तो मुझे वीट चाहिए एंड कैरेट चाहिए एंड उसके अलावा जब हम ट्रेडिंग करेंगे तब देखेंगे यार और कौन से जो है फूड की हम ट्रेड कर सकते हैं। सो फिलहाल जितने भी कैरेट हैं सारे बो देते हैं। गाजर हो गई हमारी ये एंड now गेहूं की बारी, गेहूं यहाँ पे बो देते हैं। चलो यार, एंड अभी ना शुगर केन के लिए मुझे ये वाली जगह काफ़ी सही लग रही है यहाँ पे। सो यहाँ पे ना बाद में हम इसको और सही कर देंगे, पेड़ वेड़ काट देंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अभी ना यहाँ पे थोड़े बहुत ब्लॉक तोड़ देते हैं जितनी जगह है, क्योंकि शुगर केन्स भी अपने पास ज़्यादा नहीं है। सो या यहाँ पे रिवर होती तो मज़े आ जाते हैं आसपास हमारे, बट यहाँ पे रिवर नहीं है, बाद में बना देंगे यार, क्या ही है, हम मतलब कुछ भी बना सकते हैं माइनक्राफ्ट में। सो एक नदी भी बना देंगे। सो यहाँ पे मैं बो देता हूँ एंड पास में एक लाइन और पानी की डाल के यहाँ पे और बो देते हैं हम। यहाँ पे दूसरा बकेट हो गया है। सो यहाँ पे चलो फिलहाल तो मेरे पास इतने ही है, बाद में ये बढ़ जाएंगे। एंड अभी ना एक काम करते हैं, फोकस करते हैं हमारे घर को बनाने की तरफ। तो फटाफट जाता हूँ मैं आसपास एरियाज देखने एंड लकड़ियाँ इकट्ठा करके लाता हूँ। ओके गोल्डी भाई कहाँ गए? ये रहे भाई, फटाफट से आप बैठते हैं इनके ऊपर, सैडल लगाते हैं एंड निकलते हैं यहाँ से। वैसे अभी ना जो माइनक्राफ्ट 1.18 में जो टेरेन बायोम जनरेशन होती है ना, वो मतलब काफ़ी सही हो गई है। हमें ज़्यादा दूर दूर नहीं भागना पड़ता। मान लो हमें यहाँ पे ओक वुड मिल रही है तो स्प्रूस भी हमें पास में ही मिल जाएगा, डार्क भी पास में ही मिल जाएगा। भाई बर्फीली जगह, नॉर्मल जगह, सारी एक जगह हो जाती है, जो कि काफ़ी अच्छा है। रिसोर्सेज के लिए ज़्यादा नहीं भटकना पड़ेगा हमें। बस यहाँ पे रेगिस्तान कहाँ पे I don't know, हो सकता है ये भी कहीं आसपास हो, बट फिलहाल तो मुझे लग रहा है कि यार हम यहाँ से थोड़ा सा आसपास का एरिया देखते हैं एंड मे भी हमें पास में ही मिल जाए सारी लकड़ियाँ। सो यहाँ पे पहाड़ के ऊपर चलते हैं। यस, तो यार बहुत से चेंजेस आए हैं इस गेम के अंदर एंड उस हिसाब से हमें भी अब ध्यान रखना पड़ेगा चीज़ों का। धीरे धीरे हम समझ भी जाएंगे। अब जैसे यार यहाँ पे हम पहाड़ के ऊपर गए तो यहाँ पे बर्फ़ आना स्टार्ट हो चुकी है। इस साइड में भी आप देख सकते हो भाई बहुत गहरा है, यहाँ से नहीं गिर जाऊँ मैं भाई, घोड़े के साथ साथ हम भी ख़त्म हो जाएंगे। सो यहाँ पे भाई जैसे पहाड़ पे गए बर्फीली जगह आ गई। काफ़ी कूल हो चुका है यहाँ पे माइनक्राफ्ट, अब मज़ा आने वाला है। मोड्स मतलब नए बनेंगे तो उसमें और भी मज़ा आने वाला है। एंड यहाँ पे स्प्रूस वुड भी है, तो बस सामने की तरफ ही हमारा घर था एंड यहाँ पे हमें स्प्रूस मिल गई। सो इसको इकट्ठा करते हैं। डार्क ओक भी हमें पास में ही मिल जाएगी तो यहीं से निकाल लेंगे। सो इसको निकाल के चलते हैं यहाँ से फटाफट से।
तो यार अपना घर बनाए उससे पहले मैंने सोचा कि यार लेदर की व्यवस्था कर दी जाए, तो हम गायों को लेके आ रहे हैं ताकि इनकी संख्या भी बढ़ती रहे। बीच बीच में मैं इनको खाना खिलाता रहूँगा तो जनसंख्या बढ़ती रहेगी एंड लेदर मिल जाएगा। जब तक हम जो है अपनी एन्चेंटमेंट टेबल बनाएंगे तब हमारे पास इतना लेदर हो कि यार हम बुकशेल्फ बना सकें बिना किसी दिक्कत के। इसीलिए भाई ये सारे काम करने पड़ रहे हैं मुझे। सो अभी ना मैं ओके तो मैं फेंसेस लाना भूल गया हूँ, तो पहले तो मैं इन दोनों खाना खिला लेता हूँ एंड फेंसेस लेके आता हूँ एंड then इनके लिए एक छोटा सा बाड़ा बना देते हैं टेम्परेरी। तो बाड़े की व्यवस्था तो हो गई, अब इनको फटाफट से इसके अंदर लेके चलते हैं। छोटा सा है अभी तो, टेम्परेरी चाहिए मुझे, बाद में एकदम मस्त बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो अब फटाफट से ना गेट बंद करते हैं यहाँ पे, इससे पहले कि ये लोग यहाँ से भाग जाएं। सो यहाँ पे ये हो गया बंद। इस साइड पे एक गेट लगा देते हैं ताकि हमें अंदर आना हो। ओ भाई तो ऊपर क्या कर रही है, नीचे आ जा। चलो ठीक है भाई, समझदार हो यार तुम। ओके सो यहाँ पे दो की जगह तीन हो गए भाई, दो ही लेके आए थे तो बहुत जल्दी जनसंख्या बढ़ने वाली है। ओ नहीं, बंद कर दिया गेट भाई, अभी तो बाहर भाग जाती। ओके सो काफ़ी मेहनत करने के बाद यहाँ पे मैंने पूरा एरिया क्लीन किया है भाई। इतनी पिकेक्स टूटी है ना यहाँ पे, शोवेल्स और ये, एंड मैं लकड़ियाँ भी इकट्ठे करके लेके आ गया हूँ। डार्क ओक भी मुझे वहीं पे मिल गई थी, थोड़ा ही दूर नीचे की साइड पे, एंड स्प्रूस हमारे पास है ही। सो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, घर बनाना है अपने लिए। सो फटाफट से मैं बनाता हूँ घर अपना। वैसे मैं टाइम लैप्स बनाना चाहता था बट रिप्ले मोड नहीं आया था 1.18 का, इसलिए अब आपको थोड़ा सा स्पीड में देखना पड़ेगा। सो यस एंड ट्यूटोरियल्स बता के मैं आपको बोर नहीं करना चाहता। सो फटाफट से अपना घर बना लेते हैं, थोड़ा सा स्पीड में देख लीजिएगा आप टाइम लैप्स।
ऑलराइट, तो काफ़ी घंटों की मेहनत के बाद फाइनली मैंने अपना घर बना दिया है। भाई देखो आप, छोटा सा घर है, बैकग्राउंड की वजह से अभी इतना ग्लो नहीं कर रहा है। एंड मेरे पास जो है ब्लॉक्स इतने अच्छे नहीं थे, जो भी थे उन्हीं से बना दिया मैंने। डायराइट हो गई, डीप स्लेट हो गई, कोबल स्टोन हो गया, तो इन्हीं से बना दिया हमने, ब्रिक हो गया, तो या इसी से बन गया। ये हमारा एंट्रेंस है, यहाँ से हम एंटर होंगे। यहाँ पे हम में भी कुछ चेस्ट लगा सकते हैं। यहाँ से हम, ये रहा हमारा टावर, तो इसका कोई ज़्यादा मतलब है नहीं है, बस लुक के लिए। एंड यहाँ पे ये एरिया पूरा खुला है, सो देखते हैं क्या क्या बना सकते हैं यहाँ पे। एंड ये एक रूम और है, मैं भी इसको बेडरूम बना दें या फिर एन्चेंटमेंट टेबल के लिए तो छोटा पड़ेगा। एंड मेरे पास ग्लासेस नहीं है, सैंड नहीं है अभी, सो खिड़की अभी खुली पड़ी हुई है, कोई भी आ सकता है अंदर। सो या यही है हमारा छोटा सा प्यारा सा घर। इसका इंटीरियर हम अच्छा कर देंगे तो और भी अच्छा लगेगा। एंड ब्लॉक्स जब अच्छे अच्छे मिलने लग जाएंगे हमें, नेदर के ब्लॉक एंड कॉपर के कुछ अच्छे से ब्लॉक, तो ना हम काफ़ी ज़बरदस्त लगने वाला है ये घर। मे भी आगे जाके हम अपग्रेड भी कर दें इसको। सो या फिलहाल के लिए काफ़ी सही है। सो अभी ना एक काम करते हैं, यहाँ पे चेस्ट तो रख लेते हैं, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे एंड यहाँ पे, ठीक है। बाकी चीज़ें हम बाद में रखेंगे। सो फिलहाल यहाँ पे हम चीज़ें रख देंगे अपनी। एंड बेड एक काम करते हैं, वहीं पे चलते हैं उस रूम के वहीं पे। बाद में अगर सही नहीं लगा, थोड़ा दूर लगा तो चेंज कर देंगे, फिलहाल तो यहाँ रख देते हैं। ऑल राइट, सो ठीक है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। एंड now अब मुझे क्या करना, फटाफट से ना अपने लिए सैंड की व्यवस्था करनी है ताकि ना मैं ग्लास ब्लॉक्स लगा सकूँ अपनी खिड़की के वहाँ पे। सो चलते हैं। तो यार सैंड लेने जाए उससे पहले मैंने कुछ बैरल्स बना लिए हैं, तो इनको घर के आसपास बाउंड्री पे लगा देते हैं। एंड then इसके ऊपर जब हम कैंप फायर लगाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा जो है कूल लगने वाला है, काफ़ी अच्छा लगने वाला है। तो यहाँ पे ठीक है, अब सही है। एंड इस ब्लॉक को तोड़ देते हैं ताकि एकदम कॉर्नर पे लगे। तो अभी क्या करना है हमें, अभी बनानी है अपने लिए कैंप फायर। सो हमें चाहिए होगी स्टिक्स एंड, uh, उसके अलावा कुछ कोल चाहिए होगा। सो कॉपर मैंने काफ़ी ज़्यादा माइन पे जितना था सारा लगा दिया था, बट इतने की ज़रूरत नहीं थी, सिर्फ तीन ब्लॉक ही चाहिए थे मुझे। सो अभी फटाफट से बना लेते हैं अपने लिए कैंप फायर। सो तीन ही बन रही है, एक मुझे और बनानी पड़ेगी, चलो वो भी बना लेंगे, क्योंकि चार मैंने टोटल बैरल्स रख रखे हैं शिफ्ट के साथ एक। एंड काफ़ी अच्छा लगने वाला है, अगर हम इसे दूर से देखेंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा मस्त लगने वाला है। ओके, ये लास्ट कैंप फायर है, ये भी मैंने बना दिया है। अभी एक काम करते हैं, इसको रख देते हैं यहाँ पे एंड काफ़ी ज़्यादा दूर लगने वाला है। नाइट भी हो चुकी है, सो आप देख सकते हो यार, मुझे तो अभी भी काफ़ी मस्त लग रहा है। बस घर के ब्लॉक्स थोड़े अपडेट हो जाएं तो काफ़ी ज़बरदस्त लगेगा।
ओके तो अब मैं आ चुका हूँ सैंड लेने के लिए, क्योंकि हमें बनानी है कुछ ग्लास। सो ज़्यादा दूर तो नहीं हूँ, I don't know कितनी दूर में। वेट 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 वेट, यहाँ पे हमें रिवर मिल चुका है। तो घोड़े को छोड़ते हैं यहीं पे। एंड मेरा गोल्डी तो कहीं भाग गया था, दूसरा घोड़ा लेके आना पड़ा मुझे। लेके आते हैं सैंड। सो यहाँ पे सैंड अंदर की साइड पे बहुत सारी है, कॉर्नर्स पे भी है ऊपर, बट यहाँ से हम कलेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे थोड़ा स्लो कलेक्ट होता है पानी के अंदर। सो यहाँ से निकलते हैं, एक काम करते हैं कॉर्नर से ही तोड़ते हैं, बाकी बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। सो यहाँ से तो नहीं यार, शेप नहीं बिगाड़ना चाहता मैं यहाँ पे। सो थोड़ा सा ओके, वहाँ पे दिख रही है मुझे कॉर्नर पे बहुत सारी सैंड। तो यहाँ पे शुगर केन भी है, जितने भी मिले शुगर केन तो ले ही लो, काम आ जाएंगे आगे। सो मेरे हिसाब से बहुत है सैंड। एंड वेट, यहाँ पे ये क्या है? ओके, यहाँ पे भी एक ब्रोकन नेदर पोर्टल है शायद से। सो यहाँ पे चल के देखते हैं, हो सकता है यहाँ पे हमें और कोई चीज़ें मिल जाए ढंग की। सो सैंड तो हमारे पास ग्यारह आ चुकी है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी है फ़िलहाल के लिए। बाद में और इनकी व्यवस्था कर लेंगे हम, ज़रूरत नहीं है अभी तो। सो यहाँ पे ये चेस्ट पड़ा हुआ है। सो यहाँ पे है गोल्डन शोवेल जो कि फॉर्चून टू की है, एंड कर्स ऑफ हो सॉरी हो कर्स ऑफ वेनिसिंग की है, नहीं चाहिए मुझे। फायर चार्ज रख लेते हैं। एंड यहाँ पे गोल्ड का ब्लॉक होगा, ये रहा। सो इसको निकाल लेते हैं हम। ओके, दो दो ब्लॉक्स हैं, एक नहीं भाई गजब, दो ब्लॉक्स हैं यहाँ पे। एंड यहाँ पे एक काम करते हैं, ऑब्सिडियन निकाल लेते हैं ताकि जो है लावा के अंदर फिर से मतलब लावा ढूंढने नहीं जाना पड़ेगा। वैसे हमने माइनिंग की थी, वहाँ पे लावा था तो ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं लावा की, बट यहाँ पे मिल रहा है तो। एंड दूसरा यहाँ पे पड़ा था भाई गोल्ड वाला, मेरे को लगा यार कहाँ गया। सो यहाँ से हम कलेक्ट कर लेते हैं, तीन चार कलेक्ट कर लेता हूँ मैं, ताकि हम जो एन्चेंटमेंट टेबल बना सकते हैं। नेदर पोर्टल तो बाद में बनाएंगे। सो यहाँ से मैं कलेक्ट, ठीक है एक तो हो गया। एंड बहुत टाइम लगता है इनको तोड़ने में, सो तोड़ता हूँ मैं इनको। भाई रात हो चुकी है, फटाफट से हमें घर जाना पड़ेगा। एंड यहाँ से काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लग रहा है यार लाइटिंग, एंड हमारा घर जो है काफ़ी मस्त चमक रहा है भाई, मेरे को तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। I don't know आप लोगों को कैसा लग रहा है। थोड़ा सा ब्लॉक्स अपग्रेड हो जाएंगे, एंड जो बैकग्राउंड के जो ब्लॉक्स है ना वो ज़्यादा मतलब शेप बिगाड़ रहे हैं, तो उसका हम कुछ व्यवस्था कर लेंगे, बट फिलहाल के लिए तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। यप, एंड यहाँ पे ना ज़ॉम्बीज़ एंड दूसरे भी स्पॉन होने लग गए हैं, तो एक काम करते हैं, घोड़े से हम निकालते हैं अपनी सैडल। भाई ये सैडल लेके ही भाग जाए तो कहाँ पकड़ने जाऊँगा इसको मैं। सो अभी चलते हैं फटाफट से ऊपर एंड सो जाते हैं भाई, पंगा नहीं लेते हैं अभी मॉब्स के साथ, क्योंकि यार अभी कोई मतलब नहीं है मॉब्स के साथ पंगा लेने का। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम एन्चेंटमेंट टेबल कुछ एन्चेंटमेंट्स करेंगे, देखते हैं क्या क्या कर सकते हैं। मैं डर गया यार, वो मतलब लाइट की जो शेप दिख रही थी ना, छाया, एंड यहाँ से तो भाई काफ़ी कूल लग रहा है यार, मुझे तो अपना घर काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप लोग बताना कमेंट में कि कैसा लग रहा है। एंड इस घर का ट्यूटोरियल आपको चाहिए तो मैं ओरिजिनल क्रिएटर मिथिकल सॉसेज का लिंक आपको दे दूंगा जिसने ये घर बनाया है। सो या सो जाते हैं। तो पहले तो वाइट डाई बना लेते हैं। सैंड मैंने स्मेल्ट कर दिए तो फटाफट से वाइट स्टैंड ग्लास बना लेते हैं। एंड इन्हीं का यूज़ करने वाले हैं हम अपनी खिड़की के ऊपर। एंड यहाँ पे नहीं, इनको यूज़ करूँगा तो मेरे सारे ये ख़त्म हो जाएंगे। सो फिलहाल के लिए ठीक है जितने भी हैं। एंड सारी सैंड मैंने यूज़ कर ली है तो आठ ही ब्लॉक बना पाया मैं। ठीक है जितने भी बने अब इनको लगा देते हैं खिड़की पे। एंड हमारा घर कंप्लीट हो चुका है। इंटीरियर थोड़ा सा देखना है हमें, सो वो हम बाद में देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। सो यहाँ पे एक सेकेंड थोड़ा सा हाइट पे चल के, यप ठीक है, काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। सो या वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। आई होप कि आप लोगों को हमारा छोटा सा घर पसंद आया होगा। घर पसंद आया हो, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना वीडियो को, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। एंड हाँ, मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।